इस बार का जो ब्लॉग है मेरे यूट्यूब चैनल का पूत थोड़ी कंजूसी के साथ बनाया गया है कंजूसी के साथ इसलिए क्योंकि इस बार नमस्कार जोहार इस बार का जो ब्लॉग है मेरे यूट्यूब चैनल का पूत थोड़ी कंजूसी के साथ बनाया गया है कंजूसी के साथ इसलिए क्योंकि इस पार वक्त नहीं मिला कि कहीं और जाकर आपके लिए कुछ सूट कर पाता तो पिछली बार जो ब्लॉग आपने देखा था मेरी यूटूब चैनल में जो मैंने रिंग रूट के आसपास के किला के कुछ उनकर बनाया था तो उसी यात्रा के दौरान एक और जगह हमने एक्स्प्लोर की थी और बहुत कम वक्त मिला इसे शूट करने के लिए लेकिन जितना भी शूट कर पाया वो आपके लिए आपके सामने पेश कर रहा हूँ और उमीद करता हूँ कि आपको ये छूटा सा ब्लॉग जो है वो पसंद आएगा राची में कई ऐसी जगहें हैं जहां आप शायद नहीं गये होंगे या फिर वो जगह इतनी फेमस नहीं है या उस जगह का उतना नाम नहीं है जितना दूसरी जगहों का है जहां आप जाना पसंद करेंगे तो अकसर ऐसी जगहों को भी तलास केजिए और परसनली जो आपको जगह पसंद है और बहुत कम लोग इसके बारे में जानते हैं उसके बारे में भी बताईए तो ये उसी तरह की एक जगह में से है जहां मैं पहली बार गया था और मुझे लगा कि जगह आप तक भी पहुँचनी चाहिए तो इस ब्लॉक के ज़री ये कोशिश कर रहा हूँ यह तो जारकण में कई से जगह हैं जहां भूम सकते हैं और बहुत शांदार जगह हैं जहां भूम सकते हैं लेकिन ऐसी कई जगह हैं जहां आप आ सकते हैं लेकिन वो एक तरह से कहें कि घूमने वाली जग्हों में शामिल नहीं है या आपके लिस्ट में बहुत देर ये सारी जग्हें आएंगी तो ऐसी ही एक जगह है जहां आप आ सकते हैं ये रिंग रूट से सटा एक लाका है जहां इस तरह पानी जम जाता है और इन जगहों पर अब धीरे-धीरे लोगों की भीड़ी जमा होने लगी है और लोग ऐसे भी एक टूरिस्ट प्लेस की तरह मानने लगे हैं शहर से जो लोग आते हैं वो इस तरह के जगहों के खुद तलास कर लेते हैं और अपनी ही लिस्ट बना लेते हैं तो ये जगहों में एक है लिस्ट डाई प्लेस नेता है विस्ट कर लेते हैं कि वोग बना लेती हैं सबस्क्राइब नेता है झाल झाल